नमस्कार, इंडिया न्यूज इन खबर में आपका स्वागत है। मैं विद्याशंकर तिवारी हूँ। मजदूरों को घर पहुंचाने के लिए एक साथ बहुत सारी स्पेशल ट्रेन शुरू करने के बाद अब बारी विदेशों में फंसे भारतीयों को घर वापसी कराने का है। इसको लेकर के कल यानी सात मई से बहुत बड़ा अभियान शुरू होने जा रहा है घर वापसी का। इसको बोल रहे हैं Vande Bharat Mission और सेतु समुद्र योजना। इसमें क्या होने वाला है, चौंसठ फ्लाइट चलाई जाएगी, बारह देशों से लोगों को लाया जाएगा। उसमें उन लोगों को प्राथमिकता दी जाएगी जो नौकरी से निकाले जा चुके हैं, जिनका वीजा खत्म हो चुका है, जो गर्भवती महिलाएं हैं, जो बीमार हैं, वगैरह वगैरह। आ, इसके अलावा मालदीव जो है वहाँ से जो आ, लोगों को लाया जाना है, एक हज़ार लोग वहाँ से आना चाहते हैं, उनके लिए जो नेवी है वो सेतु समुद्र योजना शुरू कर रही है। आठ और दस मई को वहाँ पे I N S Jalashwa, I N S मगर पहुँच रहा है उनको ले आने के लिए। अब जिस तरीके से मजदूरों के किराए को लेकर के आ, इतना कोहराम मचा, पहले उनसे वसूली की गई, बाद में कांग्रेस ने वार किया, फिर जो है गवर्नमेंट की तरफ से और बीजेपी की तरफ से क्लैरिफाई किया गया कि नहीं, हम मजदूरों से किराया नहीं ले रहा है, जबकि कई जगह पे वसूला गया। अब सरकार के ऊपर इस बात को लेकर के भारी दबाव था कि पहले जो आप विदेशों से लोगों को ले आए थे उस उनसे किराया नहीं लिया था, अब अब क्या करेंगे, क्योंकि मजदूरों के मामले में तो सरकार फंस चुकी थी। लिहाजा सरकार ने अब एकदम क्लैरिफाई कर दिया है कि जिनको भी लाया जाएगा उनसे किराया वसूला जाएगा। तो जिन बारह देशों को प्राथमिकता दी जा रही है या जहां से लाया जा रहा है, उसमें सबसे ज़्यादा जो किराया देना है वो अमेरिका से जो लोग आएंगे उनको लगभग एक लाख रुपए किराया देना है। उसके लिए किराया के बाकायदे चार्ट बना करके जारी कर दिया गया। लंदन से जो आएगा उसको पचास हज़ार देना है। सबसे कम जो ढाका से आएगा उसको जो है बारह हज़ार देना है। और जो आ, इसी तरीके से सिंगापुर से जो आएगा उसे अठारह से बीस हज़ार देना है। किराया फिक्स कर दिया गया है। इसके बारे में खास बात यह है कि America, Britain, Bangladesh, Malaysia, Philippines, Singapore, U A E, Saudi Arab, Qatar, Bahrain, Kuwait और ओमान जो है यहाँ पे यहाँ से लोग लाए जाने हैं। पहले हफ्ते में खाड़ी से छब्बीस, साउथ ईस्ट एशिया से सत्रह, अमेरिका, ब्रिटेन और बांग्लादेश से सात सात स्पेशल फ्लाइटों के लिए भारतीयों की के जरिए जो है भारतीयों की घर वापसी होगी। Abu Dhabi, Dubai, Riyadh, Doha, London, San San Francisco, Singapore, Kuala Lumpur, Dhaka और मनीला से तेईस सौ भारतीयों को लाया जाएगा। दूसरे दिन यानी आठ मई को बहरीन और कुवैत से करीब दो हज़ार भारतीयों को लाया जाएगा। पूरे एक हफ्ते का ये पूरा कार्यक्रम है। और ये जो अभियान शुरू होने जा रहा है, इसके बाद जैसे ही वो लोग देश में उतरेंगे उनको क्वारंटीन किया जाएगा। सरकार की तरफ से ये भी क्लैरिफाई किया गया, जैसे ही आप यहाँ पे उतरेंगे क्वारंटीन किया जाएगा और क्वारंटीन का भी खर्च उठाना पड़ेगा। उसमें बात ये आ रही थी कि अमीरों के लिए तो सरकार इतनी व्यवस्था कर रही है, गरीबों के लिए नहीं कर रही है। तो जैसे आप यहाँ पे आए क्वारंटीन किया जा रहा है तो उसका भी खर्चा देना पड़ेगा, क्योंकि ये माना जा रहा है कि जो विदेश गए हैं एक तबके को छोड़ करके, जो रोजी रोटी कमाने के लिए जाता है, निचले तबके का है, आ, बाकी सब लोग तो संपन्न होते हैं, लिहाजा आप क्वारंटीन का खर्च भी दीजिए और फ्लाइट का भी खर्च दीजिए। इस तरीके से इन्होंने किया है। जहाँ तक दुबई से दिल्ली का किराया है वो तेरह हज़ार रुपये तय किया गया। अबू धाबी से हैदराबाद तक सफ़र के लिए पंद्रह हज़ार रुपये देने होंगे। जेद्दा से दिल्ली का किराया पच्चीस हज़ार रुपये, कुवैत से अहमदाबाद का सफ़र चौदह हज़ार रुपये। तो इसी तरीके से कुवैत से हैदराबाद जाने वाले यात्रियों को बीस हज़ार का टिकट लेना होगा और सिंगापुर से दिल्ली का किराया अठारह से बीस हज़ार है। मनीला से दिल्ली आने के लिए तीस हज़ार का किराया देना होगा। तो ये तो बहुत अच्छी बात है कि आपने जो है किराया फिक्स कर दिया है और ये कह दिया है कि आपको ऐसे आना है और ये सब करना है। बहुत अच्छी बात है। घर वापसी यदि सरकार जो है उनकी सुध नहीं लेगी तो कौन लेगा। बट असल सवाल अपनी जगह पे बना हुआ है, क्योंकि एक आरोप और लगता है कि ये बीमारी आई कहाँ से? विदेशों से आई। कैसे आई? कि हम नज़र गड़ाए हुए थे चीन पे और इटली से जो लोग आए वो बीमारी लेकर के आ गए। तो अब जिन देशों से ये लोग लाए जा रहे हैं उनको तो क्वारंटीन खैर किया जा रहा है, एहतियात बरता जा रहा है, बट सबकी नज़र इस बात पे लगी है कि आगे क्या, यानी कि सत्रह तारीख को लॉकडाउन खत्म होने के बाद क्या लॉकडाउन बढ़ेगा, क्या इस बीच में महामारी की जो रिपोर्ट आ रही है अलग अलग राज्यों से, जो आंशिक रूप से खोला गया है लॉकडाउन, उसका असर क्या पड़ रहा है। क्योंकि यदि आप सोशल डिस्टेंसिंग, मास्क, जो भी इसकी गाइडलाइंस फॉलो नहीं कर रहे हैं तो एक डर ये भी है कि जो आंशिक रूप से खोला गया है कहीं उसके दुष्परिणाम न ज़्यादा आ जाए। यदि ज़्यादा आए तो फिर से उसी स्थिति में हम पहुंच जाएंगे। देखते हैं इनको घर वापसी कराने के बाद और मजदूरों को उनको घर भेजने के बाद ऐसा लग रहा है कि ये लंबा चलना है, क्योंकि यदि ऐसा नहीं होता तो शुरुआती दौर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मजदूरों से या सभी से ये कहा था आप जहां हैं वहीं पे बने रहिए, बट अब सबको अपने घर पहुंचाया जा रहा है। इसके क्या मायने हैं, क्या समझा जाए, किसी को कुछ नहीं पता है। इंतजार करते हैं, जैसे कोई जानकारी मिलेगी हम आपको बताएंगे। आप देखते रहिए हमारा digital channel InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।